हेलो हेलो एबरिवन आज हम बात करने वाले हैं कि जो फ्री ओ लेवल ओ ट्रिपल सी का ट्रेनिंग प्रोग्राम उत्तर प्रदेश के OBC डेपार्टमेंट द्वारा चलाया जा रहा है तो उसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने फॉर्म फिल कर दिये हैं और भी स्टूडेंट्स फिल कर चुके हैं अब उनको आगे क्या करना है और उनकी जो मेरिट लिस्ट है वो कब तक आ जाएगी तेके न और उनकी जो क्लासेज हैं वो कब से शुरू होंगी और जो भी स्टूडेंट्स अभी तक फॉर्म एपलाई नहीं कर पाए हैं तो उनकी कब तक है और वो कब तक फॉर्म एपलाई कर सकते हैं तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि इसी तरीके के इन्फोर्मेटिव वीडियो आप तक बहुसते रहें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेर करना ना भूलिएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो सबसे इंपॉर्ट सबसे पहली चीज़ अगर हम बात करें इसमें तो इसमें जो जो भी स्टूटेंट्स जो अभी तक फॉर्म फिल नहीं कर पाएं हैं तो उनकी जो लास्टेट है इसको अपलाई करने की वो लास्टेट जो है वो दस अगस्त है तो दस अगस्त का मतलब अब ये दस अगस्त है और अब ये आगे नहीं बढ़ीगी तो इसलिए आपने अगर अभी तक अपलाई नहीं किया है तो आप ध्यान दें अगर आपकी यह 18 से 35 साल है qualification intermediate है और category आप OVC में आते हैं और आपकी जो है आई प्रमाणपत्र एक लाग से कमकब बना हुआ है तो आप इसमें apply कर सकते हैं और साथी साथ आप UP के रहने वाले हैं और documents हमने आपको बता चुके हैं पहले भी कि documents के लिए आपको इसमें आपको age के लिए high school certificate देना होगा qualification के लिए intermediate का certificate चाहिए और category OVC होनी चाहिए यह जिसमें 18 जरूरी है बहुत सारे student हैं जो 18 से कम है वो परिशान है तो वो नहीं कर सकते हैं इसमें age 18 पूरी होनी चाहिए और income जो है वो आपकी एक लाग से कम और उसका certificate तीन साल के अंदर का बना होना चाहिए तेकर और OVC के लिए है तो अब जाहिर से बात है OVC का certificate तो इसमें लगे गए तो यह बात हम कर चुके हैं तो अगर आपके पास यह सारे documents पूरे हैं तो अभी भी आपके पास मौका ह आप इसको apply कर सकते हैं 10 अगर्स तक और हमने बताया है कि apply करने में जो है आपको यह सारे document के साथ आपका आधार कार्ड भी लगेगा और आपकी photograph भी लगेगी और इसमें apply कैसे करना है apply करने का procedure हम पहले के वीडियो में बता चुके हैं कि बहुत ही आसान तरीका है यह जो website site है उत्तर प्रदेश पिश्डावर कल्याण वेभाग की यहां पर आपको जाना है और कैसे apply करना है इसका वीडियो हमने अलग से बनाया हुआ है और इसका link जो है description में तिया हुआ है वहाँ पर जा कर आप देख सकते हैं और दूसरी बात अगर आप जो है 12 बंकी जिले के ह और आपको form online करने में किसी भी तरीकी कोई भी परिशानी हो रही हो तो यह जो है आप यहां पर आजाए यह देखे हमारा इंसिट्यूट है 12 बंकी में नीलिट का एक मात्र इस्थाई मानता प्राप्त इंसिट्यूट है यहां पर जो है आप contact कर सकते हैं यहां पर address दिये जो है आपका form जो है कोई भी दिक्कत आ रही हो आप अपना form वहीं से apply कर वा लिए और यह तो बात होगे अब अब अगर हमने कहा कि आपको इस website जो हमने आपको बताई कि यह जो अब हमने कहा कि इस website पर आके आपको apply करना है यहां student registration करके और इस तरीके से apply करना है तो अब हम इसमें बहुत detail में नहीं जाने वाले हैं क्योंकि हम पहले के वीडियो में इस पर बात कर चुके हैं तो अब आगे बढ़ते हैं तो एक बात तो हो गए कि आपको इस website पर जाकर online apply कर देना है दूसरी बात है कि आपको hard copy जरूर अपने जिले के पिछड़ा वर कारियाले में जमा करनी है अगर आपने form सिर्फ online किया या करवाया और hard copy नहीं जमा की तो फिर आपको आपका form accept नहीं होगा इस बात का जरूर ध्यान रखिए कि आपके जिले का जो भी आप जिस भी जिले में हो उसके जिला पिछड़ा वर कारियाले में आपको यह अपना form सारे document के साथ आयदात निवास आधार high school इंटर सबकी photo copy और form की जो आपने print out निकाला होगा उसकी copy sign करके वो आपको 10 अगस्त तक हर हाल में प के लिए हो गई जिन्होंने अभी तक form apply नहीं किया है अब बात करते हैं कि जो students form apply कर चुके हैं और उनके लिए आगे का क्या update है तो देखिए आप लोग form जैसे apply कर चुके हैं तो अब जो है आप लोगों के लिए अब merit list आएगी 10 अगस्त ये पूरी हो जाएगी 10 अगस्त आएगी और उस merit list के आधार पर ही आपका chain किया जाएगा तो इसको समझने के लिए देखिए ये पिछड़ावर कल्यान विभाग की website है यहाँ पर जो है ये timeline दी हुई है और इसमें पूरा time table दिया हुआ है तो इस time table में जाईए और time table यहाँ पर आप यहाँ पर कि यहाँ पर जो है यह आपके 11 जुलाई से 10 अगस्त यह last date है और यह last date over होने के बाद फिर जो next है time table कि अब जो है यह 11 से 20 अगस्त के बीच में मतलब यह जो आपकी merit list आएगी वो 20 अगस्त के बाद आएगी ठेक है ना तो जो भी merit list आएगी आपकी मतलब आपको पता चलेगा कि आपका result जो है मतलब आपका नाम list में आ गया है वो आपको 20 अगस्त के बाद ही पता चलेगा तो यह समझ लीजिए कि 20 से 25 अगस्त तक आपको पता चल जाएगा कि आपका list में नाम आ गया है तो अब इसके बाद देखिए बहुत सारे student के questions यह होते हैं कि sir हमारा नाम list में आया या नहीं आया यह बात हमें पता कैसे चलेगी तो सबसे पहली चीज तो जब आपने form डाला होगा तो form डालते में जो आपने पहली संस्था उसमें चुनी होगी तो उस पहली संस्था में आप जातर contact कर सकते हैं या अपने जिले के जिला पिछड़वक कारियाले में जाकर आप पता लगा सकते हैं कि आपका नाम आया या नहीं आया 20 अगस के बाद ठीके ना द्यान से सुनिएगा इसके बाद जिस भी संस्था से आपका हुआ होगा तो वो संस्था वाले आप से खुदी contact करेंगे कि आ आपका लिस में नाम आ गया है आपका चेन हमारे यहां से हुआ है और आप जो है आके निलिट में रिजिस्ट्रेशन कराएं और अपनी ट्रेनिंग इस तारीक से शुरू करें ठीक है ना अब अगला कोशन यह आता है कि फिर उसके बाद क्या होना है आपका लिस में नाम आ होनी है इस टाइम टेबल के हिसाब से ठेक है तो उम्मीद करते हैं आपको यह बात पूरी क्लियर हो गई होगी कि जो है अब आपको इसमें यह जो आपका फॉर्म फिल होने के बाद फिर आगे आपको क्या करना है तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे गुट्बाइ से यू नेक्स ताम